हेलो फ्रेंद्स, वेलकम टू पी स्टाटिस्टिक टूरियल्स, मैं विनित्र, आज के इस सेशन में मैं लेकर के आया हूँ सिलेबस एनालिसिस, सिलेबस एनालिसिस हम डिस्कस करेंगे सिलेबस के बारे में कम्पूटर अप्लिकेशन और डाटा प्रोसेसिंग, यह जो है आप आपका UPSC ISS Statistics Paper 1 का ही एक पार्ट है, ठीक है, अगर बात की जाए कम्पूटर अप्लिकेशन और डाटा प्रोसेसिंग की, तो यह जो आपका सिलेबस तो हम डिसकस की करेंगे, स्कूप की बात करें, तो सिर्फ इसी में नहीं जो है, अलग-अलग एक्जाम की परस्पेक्टि परस्पेक्टिव से, तो देखते हैं फ्रेंड्स, तो अगर बात करें हम जो है, कम्पूटर अप्लिकेशन और डाटा प्रोसेसिंग की, तो अपका दो पार्ट है इसके, जो UPSC ने प्रोवाइड किया है, अगर बात करें उसकी हम, ठीक है, तो इसके दो पार्ट है, बेसि सबंप्पूटर, तो बेसिक सबंप्पूटर में आपका क्या कवर होता है, ठीक है, तो बेसिक सबंप्पूटर जो अपका कवर होता है, जो घटक है, इसके दोंहीं का यो है input input देना output storage processing ठीक है यह सारे चीज जो है इनसे related जो है कैसकते हैं concepts processes ठीक है इसके बारे में जानना समझना different unit of computer computer के different different units हैं जो different processes को perform करते हैं जैसे कि आपका central processing unit हो गया जो भी processing का work है computer में जो है वो आपका central processing unit जो है perform करता है ठीक है central processing unit की बात की जाए तो यह आपका जो है जैसे RAM है main memory है CPU आपका microprocessor है इन सब से consist बनता है ठीक है फिर memory unit है आपका arithmetic logical unit है यह सारे CPU के ही part है ठीक है memory unit हो गया, arithmetic हो गया, logical unit हो गया, logical जो भी operations होते है mathematical operations होते हैं related ठीक computer से ठीक, fit input unit, output unit input जो है जिससे जो है आपका input unit प्रोवाइड कराना, output प्रोवाइड कराना, ठीक है जब processing हो जाता है तो इससे output कैसे मिलता है हमें किन devices के थुरू input देते हैं किन डिवाइसे के तुरू जो है और फुट प्राप्ट करते हैं प्रोसेसिंग होने के बाद ठीक है यह सारी चीजें इंक्लूडेर है अगर देखा जाए तो इस सिलेबस की हम बात करें तो इसमें जो सिलेबस है एक तरह से जो है बहुत ही जो है सौट में दिया हुआ है ठीक कि माल लीजिए अपरेशन साफ कंप्यूटर तो दिया है बट अगर बात करें कंप्यूटर है क्या ठीक है कंप्यूटर इजन इलेक्ट्रोनिक डिवाइस ओके विश्टेक्स इंपूट ओके थ्रू इंपूट डिवाइस प्रोसेसे जिट एंड गिप्स और पूर्पूट ठीक है तो एक बेसिक ज्यानकारिविप ठीक है अगर बात की एक हिस्ट्री में थो कैसे जो है कंप्यूट इवाइस सैंप क्रूप मेर्पीर करकू इस वेक्यूं में इस्तामाल किया जाने लगा फोर्थ जनेरेशन में आपका जो है इस्तामाल किया जाने बियुंट ज writers ई mão फ्यूटर में जाना कब से कब सूरू हुआ यह सब्सक् WITH और चीज एक सब्सक्राइब गबारत पुछे जाते हैं इससे पूछे जाते हैं ठीक यह of computer कितने types of computer जैसे कि analog computer hybrid computer ठीक है digital computer उसका computer की जो है types उसके size के basis पे computer कितने होते है super computer mainframe computer अपके stations यह चीजे हो गई ठीक है फिर आपका hardware devices hardware devices दिया है आपका including different types of input output peripheral devices इनके बारे में जो है मानलेजे क्या कौन सी input devices main input devices तरह तरक input devices ठीक है जैसे कि में अगर बात की जाए तो keyboard हो गया ठीक है mouse हो गया यह सारी क्या input devices है light pane है अलग-अलग input devices इनके बारे में जानना इनका working जानना ठीक है optical code reader उसी यार बार code reader इन सब इन सारी चीजों के बारे में जानना output devices जो है आपका अगर बात किया जाए तो output devices जो है monitor एक जो है important output devices computer में होता है यह सब हम सभी जानते हैं उसके अलावा printer है plotter है ठीक है यह अलग-अलग devices है output जो है प्रोवाइड गर आती है प्रिंटर डिफरेंट टाइप्स अप्रिंटर्स अलग-अलग तरह के printer printer होते हैं इनके जेट हो गया लेजर हो गया इन सब के बारे में जानना ठीक है यह basics के अंदर जो है प्रोड होंगे फिर अलग-अलग peripheral devices जो connected होती है जो computer से ठीक इसमें input-output devices included होती है फिर अगर बात किया जाए कि software system and application software ठीक है software अलग-अलग software से यूज किये जाते हैं computers के लिए ठीक है जैसे application software हो गया system software हो गया systems के जो है जैसे कि operating systems हो गया अलग-अलग operating system operating system की बात की जाए तो operating system की बात की जाए तो operating system क्या है ठीक है क्यों इसके इसके अंदर जो है different purpose के लिए इस्तमाल कैसे करेंगे तो उसके लिए अलग-अलग अप्लिकेशन software आते हैं ठीक है तो अगर operating system की बात करें या operating software की बात करें तो जैसे जी open source software भी होते हैं यह open source में आपका Linux आता है ठीक है Linux का उबन्तु है यह सारे सब जो है क्या है open source software operating system है उसी तरह से जो है Microsoft company उसने अपना निकाला है Microsoft OS जो है अलग-अलग OS आते हैं इसके है ठीक है उनके बारे में जानना application software में अलग-अलग specific purpose के लिए अलग-अलग software आते हैं जैसे कि photo video dating के लिए अलग-अलग software है Photoshop है आपका PDF के लिए अलग-अलग document read करने के लिए अलग-अलग software है जैसे कि PDF है Adobe Acrobat Reader है ओके word processing के लिए आपका wordpad है notepad है ठीक है MS word है spreadsheet जो है आपका software के रूप में जो है क्या सकते हैं business purpose के लिए इस्तमाल किया आता है उसके लिए MS Excel है ठीक है फिर जो है आपका video editing के लिए अलग-अलग software आते हैं तो there are numerous software numerous purposes इसके लिए अलग-अलग software का इस्तमाल उन समके बारे में जानना खासकर कि important software के बारे में जानना ठीक है यह जो है syllabus के अंदर का कवर होता है इससे questions जो है पूछे जाते हैं फिर number systems की अगर बात करें आपका syllabus में दिया हुए number system जो है अलग-अलग number system जो है computer के लिए इस्तेमाल की जाते हैं जैसे माइन नंबर सिस्टम हो गया जो कि जी आपका डिपिक्ट करता है उसके बाद आपका कह सकते हैं hexadecimal octa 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 decimal system ठीक है तो यह जो six अलग-अलग जो है number systems है इनका conversion हो गया ठीक है इडिशन हो गया ठीक बाइनर नंबर डाइडिशन सफ्ट्रेक्शन यह सारी चीजिए conversion जो है conversion ज्यादा तर एक्जाम में पूछा जाता है ठीक है octa to hexa decimal ठीक है hexa to binary तो यह जो है important जो है कह सकते हैं यह topic है अग्जाम में अकसर हर exam में आपका इससे जरूर इसन साते हैं number system से ठीक है तो यह आपके लिए जो है आप इसके बारे में पढ़ें जो है पढ़ना जरूरी है ठीक है फिर अगर देखा जातो आप्रेटिया लगविजेज डिफरेंटड लगविजेज हो गए जयसे लोख defined language हो गया हम समाझ सकते हैं उसके ने service के नजदीर होते हैं अच्छे सपनाके प्राइक जो यह बंच मदेऊं काई यहां अधोलेब्ल के नजदीक होता है ठीक है यह सकते हैं तो लल्य Democrat अलग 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 लंग विज इसे ऊंबली में आपका जो है जौ utilizz कट игр के लिए फिर आपका compiler जो है compiler हो गया Missed forget it compiler क्या होता है ठीक jy compiler की बात करें तो compiler जो है आस आपका जो only language को क्या करता है कि जो को chamado सोते हैं वह 자가 compile करता है compiler ठीक हैसीन लग्वेग्विज में जिससे प्रोसेसिंग के लिए आपका डाटा प्रोसेसिंग के लिए आपका डाटा प्रोवाइड करता है यह डाटा रहते हैं प्रोसेसिंग आपका डाटा आपका राटा रएं मेमोरी बहता है बढमीन अपर में रेरे राइड करते हैं रोम अथा इसके लौलेटार्ल और नौन वलता है यह समुझते हैं बाद सिनके त disp copy कि करेंगे आप डाटाता आप यह आपका डाट मुटर्स नहीं होता तो यह आपका यूऌनिड अफ कोम्पूटर एक कैसे के साभशकता है फिर एक बाक नेरे व fif जैसे कि बात करें अगर तो network से जो है अक्सर questions पूते जाता है जैसे तो नेटवर्क टोपो लाजीज हो गया ठीक है नेटवर्क क्या है network जो है नेटरर्क की basics जुँआ जानकारी इसके बारे में जानना नेटवर्क में हम जैसे कि network के आपका अलग जो group आप computers होते हैं ठीक है वह एक दूसरे से connect होके resource sharing के लिए उनको connect किया जाता है ठीक है उसी को networking क्याते हैं इसमें भी जो है अलग-अलग types होते हैं land, van ठीक है जैसे land दिया है तो local area network जो है small area में जो networking होता है computers के बीच में उसको local area network बोलते है land बोलते है वाइड एरिया network जो है क्या सकते है जो particular जो है बड़ी region में अगर जो है not particular बड़ी region में जब है network connected computer एक दूसरे से connected होते हैं ठीक है और इसो sharing करते हैं तो वह जो है वो कहलाता है ठीक है फिर internet internet क्या है यह भी जो है एक तरह का networking ही है computers का जो है दूसरे से जो है पूरे world में network क जो है wireless या फिर wireless सिस्टम्स के तुरू जो है connected होते हैं और जो है रिसोस के सेर करते हैं एक बूसरे से ठीक अलग अलग जैसे कि माल दीजे हम यहां पर अभी अपने देश में बैठे हैं तो हमें अमेरिका चाहरा सिया में connect करना है तो हम इंटरनेट के थूर जो है video audio call कर सकत right now you know you कidée तुरू कर सकते हैं Internet के तुरू कर सकते होटे कि इंट्रानेट इंटानेट की बाद करते हैं तो इंट्रानेट जो है आपका particular किसी institution में किसी का सकत है जो इंटनेट शे mercury जो आपना होता है उसको जो है internet बोलता है बेसिक सरभ के स्टेटी you know तो जो है network में network on internet ठीक है network internet में आप देखेंगे कि जो networking से related जो है topologies हैं अलग-अलग topologies होती है कैसे जो है किस layer पर communication level पर physical layer पर network level पर कैसे connected होते हैं ठीक है उनके बीच क्या processes है जिनके थूँ जो है और data का आप क्या सकते है है transfer होता है यह सारी चीज़े जो है network के अंदर देखेंगे अलग-अलग OSI model होता है उसके बारे में देखेंगे ठीक है कवर होता है इसके अंतरगत फिर आपका है बेसिक सब कंप्यूटर सेक्यूरिटी कंप्यूटर सेक्यूरिटी क्योंकि कि कंप्यूटर जो है आपका अगर कंप्यूटर का में इस्तेमाल कर रहा है बहुत सारे खोंप्यूटर का इस्तमाल कर रहे में इसके और इन्टीवाइरस के तरे था सबस्क्राइब था ना इस पर बचने रखने के लिए इसके अंधर, इसके आदर को से बचने वाइर युथो का क्या करते हैं आपका फिल्टर करते हैं आपका कनेक्शन होता है उनको फिल्टर करते हैं कि इस पाइवेयर के बारे में जानना मालवेयर हो गया यह सब क्या है अलग टाइप की जो है वायरस होते हैं ठीक है यह जो है आपके कुणेज़ करनें कंपूटर में घुश करके की उन् demolition को चुरा लेते हैं ठीक है उनको डाना कुंक एफनक कर देते हैं तो इन सारज शीजों के बारे में जानना ऐखियं समझना है तो ही पीसिक मंत आपका शील्वच साउथ तो अलग computer के बारे में ठीक है पढ़ना आपको operations different operations हो गया, computer organization हो गया, computer के internal components हो गया, उनके processes हो गया, कैसे internal, वो interact करते हैं, components एक दूसरे से, ठीक है, motherboard है, आपका अलग-अलग, motherboard के अंदर कौन-कौन से जो है, अलग-अलग devices लगी हुई है, उनके बारे में जानना है, ये सार computer, आपका जो है, UPSC questions जो है, अक्सर जो है, कह सकते हैं, maximum questions जो है, आपका इस पार्ट से जो है, आता है, लभवा जो है, आपका 80% questions जो होगा, UPSC, ISS के exam में, ये आपका basics आप computer से cover होगा, ओके, तो ये एक important section है, computer application और data processing में कह सकते हैं, ठीक है, फिर है आपका basics of programming, ठीक है, programming का basics होता है, ठीक है, programming क्या है, programming क्या है, जो है, जो भी instruction दिये जाते है computer को task particular task perform करने के लिए, ठीक, वो ही program होता है, ठीक है, जो भी instruction हम जो है, किसी computer को जो है, किसी language की सुरू, किसी जो है, देते है computer को, ठीक, वो क्या है, वही programming में आता है, ठीक, जैसे जैसे complex होता जाता तो अगर बात किजाए बेसिक सी बाते हैं तो प्रोग्रामिंग बहुत ही जो है बड़ा पार्ट लेकिन हमें बहुत ज्यादा नहीं जाना है ठीक है आपका 20% लगवग जो है आपका क्वेश्चन से पूछे जाते हैं अक्षा जो है एक्जाम में तो इसका देखा जाए अग अल्गोरिधम क्या है ठीक है computer processes को लिखने का जो है एक तरह से जो है और्गनाइजड वे अल्गोरिधम है फ्लोचार्ट है पिक्ट्रियल रिप्रेजेंटेशन आप प्रोसेसे ओके फिर डाटा इंफरमेशन जो डाटा के बारे में जानना information जो कलेक्ट हो रही है उसके बा इसके एक्सेस है जो डाटा को क्लेक्ट करता है अनलाइज करता है मैंज करता है वह भी जो है आपका basics of computer में आ जाएगा ठीक है तो database याद रखेगा उससे डिलेटेड जो है concept भी जो है आपके basics of computer में cover होते हैं ठीक है तो यह सारे फिर तो यह जो है basics of computer programming में अगा देखे त डाटा इंफरमेशन, डेटा बेस, ओवर्वियो आफ डिफेर्ट प्रोग्रामिंग लंग्विजेज, अलग-अलग प्रोग्रामिंग लंग्विजेज के बारे में जानना, हाइ लेवेल लंग्विज, टीक है, जैसे कि जावा हो गया, पाइथान हो गया, C लंग्वेज हो ग कोई भी प्रोजेक्ट है, तो जैसे कि माल लीजे, फ्रेंटेंड में जैसे ब्राउजर है, तो ब्राउजर में जो है, आपका कैसे जो है, ब्राउजर का फ्रंट जो एरिया, जो हम देखते हैं सामने जो है, अप्लिकेशन में वो कैसे डेवलप होता है, ठीक है, या फिर ब ऑपरेटर्स होते हैं घ्लिके अलग अलग जो ऑपरेटर्स का इसनाल करना ऑपरेटर्स का प्रिसेडेंस क्या है कैसे काम करते हैं धर एसτιमेर छल्मीरिनफेटि regulating duel अलग अलग जो करेटर्स होते हैं जो है प्रिसिडेंग किया है ठीक ड़यता यह ताइफ होता है इसके बारे में जुआत्बी सब्सक्राइब है इसके बारे में जो नो 从 मॉडिल जो हैं ऊब लुप फॉर लूप एसके बारे में आपका अका डिकाद करता है कंडिशनल स्टेट्मेंट में प्रोभाइड किया जाता कंपूर्टर का ठीक है जैसे जो प्रोग्रामिंग में कैसे जो है वर्क करता है तो conditional statement के थूर्ट करता है उसके बारे में जो हैं चैनल में देखेंगे Exceptions क्या exceptions है ठीक है प्रोग्रामिंग से रिलेटे ठीक ही कंपूटर की में जो है debugging प्रोसेत इवाइगी क्या होता है जो भी debugging के अंदर आता है उसे related जो concept है ठीक वो जो है आपका basics of programming में cover होगा तो यह जो है friends जो है क्या है आपका एक overview मैंने दिया ठीक है एक basics of computer और basics of programming के बारे में क्या सकते हैं हमने discuss किया ठीक है कि कौन-कौन से जो है topics हो सकते हैं और extra क्या जो इसमें दिया हूँ इसके अलावा और extra क्या जो है cover हो सकते है topics में इसके बारे में हमने जाना ठीक है basics of programming में ठीक है जो major portion है आपका basics of computer इस portion से जो है cover होते हैं ठीक बाकी जो है आपका basics of programming से तो यह जो है आपका syllabus था अगर बात करें फ्रेंड्स strategy की exam strategy की कैसे जो है आप prepare करेंगे exam में ठीक तो उसकी बात करें तो अगर application particular application नहीं application के लिए exam के कोई भी तयार कर रहा है तो देखिए friends तो कोई भी exam तयार कर रहा है तो उसका आपको एक exam का format है और उसका syllabus है उसको आप thoroughly और अच्छे से जो है understand पहले समझेंगे ठीक है तो उसको जब आप समझेंगे ठीक तो आपका एक perspective बन जाएगा आपकी एक understanding बन जाएगी कि हां मेरे syllabus में यह topics cover होते हैं ठीक है और मेरे exam का यह जो है format है यह mcq based है है ठीक है mcq में statement है कितने statements based questions किस तरह से आते हैं तो उसको जो है एक तरह से जो है आप पी बाई क्यू पीवेस यह questions होते हैं उसको जो है go through करिए उनके थूँ ठीक है तो उनको समझेंगे syllabus को समझेंगे ठीक है computer application की तो पहला जो है process आपका syllabus को समझना exam format को समझना ठीक है उसके बाद आप जो है जब आप syllabus को समझ जा रहा है exam format को समझ जा रहा है तो एक study plan तयार करिए उस study plan से जो है आपका कितने घंटे आप पढ़ेंगे क्या topic आप जो है क्या पढ़ें क्या नहीं पढ़ें उसी में आप time ना गवाए अपना तो इक study plan तयार कर सकते हैं ठीक है त्यार करिए फिर जो जब आप study plan कर लेते हैं क्या-क्या पढ़ना है तो जो जो syllabus में है आपका topics हैं उनके जो basics होते हैं उनको अच्छे से समझें ठीक है फिर आपको जो है stay up to date with the latest development मतलब क्या है इसका latest development से up to date क्यों रहें जो भी अगर computer की बात करें पर्टिकूलर की computer application की ठीक है तो computer का जो area है आपका आप जानते हैं कि इसमें technological advancement होते रहते हैं जैसे जैसे time बीटता है समय बीटता है आपसमें technological advancement होते हैं तो उसमें अलग-अलग technology आती है सब कुछी जा अपसोलेट हो जाती है तो अगर आप to date रहेंगे तो जो भी questions जो है माल दीजे present time में या current से पूछे जाते हैं इससे related जो है computer application से तो आप जो है इसका answers दे सकते है अगर मैं यहीं कहूंगा कि जो है अगर preparation strategy की मैं बात करूँ तो देखिए सारी कुछ चीज़ें करने के बाद जो सबसे important चीज़े practice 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 ठीक है जैसा यह आप सभी ने सुना होगा practice makes a man perfect okay not only a man woman also ठीक है दोनों gender included है ठीक है तो boys हो चाहे girls ठीक है जो भी आप competitive exams के लिए preparation कर रहा है तो आपके लिए जो क्या है practice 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 यह मूल मंत्र होना चाहिए ठीक है इस जितना आप practice करेंगे उतना ही जो है आप जो है फ्री होके exam जो है दे सकते हैं ठीक है free mind से exam दे सकते है confusion आपका ठीक है तो यह जो है आपका practice करिए आप ओके फिर अगर बात करें तो देखिए exam के preparation में ठीक है तीन बाते जरूर आप याद रखें ठीक है तीन बाते क्या कि जब भी आप exam किसी भी exam की तयारी कर रहा है तो discipline बहुत ही जरूरी है ठीक है अगर आप serious हो आप चाहते ह जो है क्या करो उसको निगालो आप exam में जो है successful हो ठीक है तो उसके लिए discipline, focus और hard work यह तीन चीजे बहुत ही ज़रूरी है आप discipline रखिए जो भी exam particular तयारी कर रहा है उसके प्रति आप इमांदार है ठीक है जो है समय से जो है जो है जो भी समय आपने तय किया है उस समय में ज अजिए social media से related हो और चीजे related हो उसे तो focus आपका exam के perspective से या पिर exam के वेज से जो है आपका उस पे exam पे आपका focus रहना चाहिए ठीक है उनकी उन्ही subjects उन्ही से related हाड़ work हाड़ work देखे कोई भी काम हो हम कोई भी काम करते हैं तो उसमें hard work की जरुवत हमें पढ़ती है ठीक है बिना hard work या बिना work की किये आलसी लोगों से जो है कुछ जो है वो achievement नहीं पासकते है ठीक है और नहीं तो जो होता है उनके पास वो भी गवा देता है तो hard work बहुत जर अच्छीव कर सकते हैं उसमें successful हो सकते हैं ओके लास्ट में कहुंगा stay motivated stick to your study plan and keep practicing and you will be able to achieve your goals ठीक है motivated रहें ठीक है अपने study plan से stick रहें ठीक है बाद मान लीजिए आपको कभी-कभी जो है बोरियत महसूस होती है तो देखिए जगाताद थोड़ा-थोड़ा सा gap ले ठीक है कुछ समय का gap लीजिए पढ़ने के बीच में तो उससे क्या होगा आपका आप जो है आपको जो है बोर नहीं होंगे ठीक है आप procrastinate नहीं होंगे ठीक है तो यह सारी चीजे थी तो trends जो है आज हमने आज के session में हमने जो है computer application and data processing इसके बारे में जो है इसके syllabus के बारे में हमने discuss किया और यह जो computer application and data processing है यह जो है आपका statistics 1 का part है ठीक है UPSC ISS का ठीक तो इसको हमने आज discuss किया अगर बात करें computer application and data processing इसके scope की तो यह particular आपका जो subject है आज present time में चाहे central government की vacancy हो चाहे state government की vacancy हो किसी भी organization की vacancy हो हर जगा जो है knowledge आपका computer application का knowledge जरूरी है important है ठीक है तो अगर other exam के perspective की बात करें तो आप इससे लाव ले सकते हैं अगर पढ़ते हैं तो आप जो है other exams में भी आप अच्छा perform कर सकते हैं ठीक है आप उसके भी काम आएगा other exams में भी आप आपका काम आएगा यह ठीक है computer application तो friends यह से लिए बस analysis था computer application and data processing का मिलता है next session में एक है के ऊपसरों अपसरी हैं अपनित काम आएगाउ 技ावी आपका कारान में अधन टो आपका चान आपका है उतक है